बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम कैसे हैं आप लोग? उम्मीद है आप सब ठीक होंगे। आज हम aloo ghobi बना रहे हैं और इसके लिए जो इंग्रेडिएंट चाहिए हैं वो मैं आपको बताती हूँ। एक गोभी का फूल है जिसे मैंने काट के तो धो लिया है, एक आलू है जिसे मैंने छील के क्यूब कर लिया है, एक tablespoon garlic ginger paste है, एक छोटा ऑनियन है जिसे मैंने फाइनली चॉप कर लिया है, दो टमाटोज़ हैं जिनको मैंने चॉप कर लिया है, आधा टेबलस्पून सुरख मिर्ची पाउडर है, एक टीस्पून धनिया पाउडर है, एक टीस्पून ज़ीरा पाउडर है, एक टीस्पून ज़ीरा है, आधी टीस्पून हल्दी है और एक टीस्पून नमक है। तीन टेबलस्पून मैं ऑयल यूज़ करूँगी। मैंने ऑयल को गर्म कर लिया है। अब इसमें मैं ऑनियन डालूँगी और इनको दो मिनट के लिए सौटे करेंगे। मेरे ऑनियन सौटे हो गए हैं। अब मैं इसमें गार्लिक डालूँगी और इसको एक मिनट के लिए सौटे करूँगी। अब इसमें मैं दो टेबलस्पून पानी डालूँगी और सारी सीजनिंग भी डाल देंगे। अच्छी तरह इसको मिक्स करेंगे। अब मैं इसमें टमाटो डाल दूँगी और इसको बॉयल लेके आऊँगी और फिर इसको मैं कवर करके पाँच मिनट के लिए मीडियम से लो हीट पे पकाऊँगी जब तक टमाटो सॉफ्ट हो जाएं। पाँच मिनट हो गए हैं, मेरे टमाटो सॉफ्ट हो गए हैं। इनको मैं वुडन स्पून के साथ जेंटली प्रेस करके क्रश कर लूँगी और अब इसमें मैं गोभी डालूँगी। इसको बॉईल लेके आएंगे। इसमें पानी डालने की ज़रूरत नहीं है, गोभी अपना पानी छोड़ेगी। अब बॉईल आ गया है। अब मैं इसको कवर करके पाँच मिनट के लिए लो हीट पे पकाऊंगी। पाँच मिनट हो गए हैं। अब मैं इसमें आलू डालूंगी। इनको अच्छी तरह मिक्स करेंगे। अब इसको कवर करके दस मिनट के लिए लो हीट पे दम देंगे। दस मिनट हो गए हैं, मेरे आलू और गोभी जो हैं टेंडर हो गए हैं। अब मैं हीट ऑफ कर रही हूँ और इसको मैं फ्रेश कोरिएंडर और एक टीस्पून गरम मसाला के साथ गार्निश करूँगी। मेरा आलू और गोभी का सालन रेडी है। मैं इसको चपाती और सैलड के साथ सर्व कर रही हूँ। आप इसको नान ब्रेड के साथ भी सर्व कर सकते हैं। बहुत अच्छी बनी है, आप भी बनाइएगा और फिर बताइएगा आपको कैसे लगी। फिर मिलेंगे अगली रेसिपी के साथ। अल्लाह हाफिज़।